नमस्कार दोस्तों आप सभी का Polytechnic Study Center में स्वागत है दोस्तों आज हम Time and Distance Time and Distance Mathematics Chapter की Time and Distance Mathematics के Chapter की एक फूर्थ वीडियो लेकर आए हैं इसमें एक और पार्ट कराएंगे हम इस Time and Distance से Related Question का और इससे पहले आपने तीन वीडियो नहीं देखिए हमारी काफी important थी आपके basic skills develop करेंगे Speed, Distance और Time के बारे में बताएंगे तो जरूर देखो देखो देश्तों तीनों वीडियो काफी important है और चलिए दोस्तों सुरू करते हैं हम अपनी आज की फूर्थ वीडियो important है आपके time and distance और दोस्तों यह question है हमारा कि आप body is running at a speed of P km per hour to cover a distance 1 km due to slippery ground his speed is reduced by Q km per hour P is greater than Q if he takes R hour to cover the distance then तो दोस्तों हम से कुछ इस question में का गया है कि एक लड़का है जिसे 1 km की distance cover करनी थी P km per hour के speed से पर दोस्तों slippery ground होने के कारण उसे अपनी speed रोग धीमी करनी पड़ी के slippery ground होने के करने के कारण उसे अपनी speed Q km reduce करनी पड़ी Q km per hour reduce करनी पड़ी मतलब P में से Q km per hour गटानी पड़ी और फिर उसने और घंटे लिए उसने फिर और घंटे लिए तो कवर distance को कवर करने के लिए तो दोस्तों चलेए सुरू करते हैं हम question को solution पहला पॉइंट का गया है कि हमें पर distance कितनी है 1 km distance कितनी है 1 km कवर करनी है speed कितनी थी हमारी P km पर आओर P km पर आओर से तो दोस्तों से हमारा इस से डी बाइ डी बाइस बराबर T निकल के आता है तो D कहा है 1 और S है हमारा P और T और T का T रहने देए तो यह हमारी फस्ट एक कोईशन निखल कि आथी सेकंड में कहता है कि हमें यही कवन किलो मीटर करना था पर स्लिपरी ग्राउंड होने के वज़े से उसने रिड्यूस कर दी क्यू क्लो मीटर पर आहर मतलब एर रिड्यूस कितनी हुई टोटल रिड्यूस कितनी हुई और स्पीड्य और स्पीड ना कितनी हुई एभू कि पी माइनस की में स्कीक्लो मेटर पर आवर दोस्तों यहां पर स्पीड स्क्डactor दो मतलब P मैंसे इतनी कम कर दी मतलब P माइनस Q किलो मीटर पर आउर कर दी और हमारा डिस्टेंस 1 ही किलो मीटर है और अब उसे टाइम कितना लगा आर आउर लगे उसे अब टाइम कितना लगा दोस्तो आर आउर लगे आर आउर लगे तो दोस्तों इसे क्या बनता है? डी वाइ एस बराबर टी हमारा 1 km ही था अश तोस्तों क्या निकल के आता है? अब इससे हमारा रिलेशन निकल के आता है 1 by r बराबर P minus q 1 by r बराबर P minus q is the right answer of the question तो देखते हैं option, option number A is wrong, 1YR is equal to PQ by P plus Q, गलत है हमारा, गलत है, यह answer, option B है, 1YR is equal to P plus Q, तो option B भी गलत है, C है, R is equal to P minus Q, यह भी गलत है, और डी option सही होगा, हमारा, 1YR is equal to P minus Q is the right answer of the question, और हमें 4 मासासानी से मिल जाएंगे, तो दोस्तो आपको जो question कहता है, उसी को follow करते जाना है, और आपका answer जरूर आएगा, तो दोस्तो इस परकार से आपको time and distance के question करने, एक ही formula है, उससे बही गूमता रहेगा, पुरे time and distance में पर कावी important concept के जाथ, तो जरूर देखें दोस्तो हमारी और वीडियो, यह fourth part था, इससे पहरे तीन पार्ट नहीं देखें, तो जरूर देखें, और पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो, जै हिंद, जै भारत.